ओम स्री गनेशा नमा दोस्तों एस्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हार दिक स्वागत हैं दोस्तों आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 31 मार्च रविवार के रासी फल के बारे में कीह दिन मेथुन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कै सा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग से रि चली दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा मिथुन रासी वालों के लिए रविवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं क्या आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज धन अचल संपत्ती इत्यादी को लेकर भी इस्तितियां आपके काफी अनुकूल रहने वाली हैं यदि आप नौकरी करते हैं तो नौकरी में उन्नती के अच्छे अवसर आज आपको प्राप्त हो सकते हैं दोस्तों इस समय आप निवेश का भी नजरिया अपना सकते हैं और निवेश कर आर्थिक इस्तिती को और भी मजबूत बनाने में आप सफल हो सकते हैं दोस्तों साति सात अपने माता पिता के साथ संबंदों को और भी सुदारने का प्रियास करें इससे ना केवल आपको भागय का साथ मिलेगा और आपके जीवन में तरक्की भी आएगी करियर उचाईयों पर जाने की आज संभावना दिखाई दे रही हैं यदि आप नौकरी बदनना चाहें तो उसमें भी आपको आज सफलता प्राप्त हो सकती हैं दोस्तों साति सात आज आपको आपके मित्रों का शैयोग प्राप्त होगा जो आपको शकारात्मक सोच के साथ आगे बढ़ने के लिए काफी प्रुत साहित करेंगी आपको अपने कारे छित्र में कई कारों के लिए आज अधिक अनुकूलता महसूस होगी दोस्तों आज का समय आर्थिक दरश्टी कोण से आपके लिए बहुती अच्छा समय हैं क्योंकि इस दोरान आप कोई नया वाहन भी खरीद सकते हैं दोस्तों साति सात आज आप किसी पार्टी में भी सामिल हो सकते हैं अत्वा परिवार और मित्रों के साथ कहीं डिनर या लेंच पर जाने का भी आप प्लान बना सकते हैं कला के छेत्र से जुड़े लोगों के लिए भी समय आज का काफी अच्छा रहेगा जो लोग आध्यात्मिक के छेत्र में लगे हैं उन्हें भी आज अच्छे पढ़नामों की प्राप्ति होगी जिससे उनका मन बहुती प्रसन रहेगा साथ साथ इस समय आप अपने काम में महारत हासिल करेंगे और आपके वरिष्ट अधिकारियों दुआरा भी आपके कारों को सरहारा जाएगा आपके करियर में तरक्की होगी और यदि आप मन से महनत करते हैं तो सफलता पाने से और पदोनती से आपको कोई नहीं रोक सकता दोस्तो अब बात कर लेते हैं अज आपके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तो इस दोरान कुछ लोगों का अपने ससुराल पक्ष के लोगों से जगड़ा हो सकता है अथवा आपके जीवन साती दोरा अपने माईके का पक्ष लेने के कारण आप दोनों के बीच यंतन एम वानी पर सैयम रखें अन्यता विवाद में फस सकते हैं थोड़ा सावधान रहें दोस्तो आपको इस बात का भी अवस्य ध्यान रखना चाहिए कि अत्यादिक आत्म विश्वास में पढ़कर कोई भी गलत निर्णे ना लें और अपने अधिनिस्त करमचारियों क को भी किसी प्रकार का कश्ट ना दें अन्यता इस्थिति आपके विपरीत हो सकती हैं इसलिए दोस्तों तैयार हो जाईए और संभवनाओं को सच में तबदील करने के लिए क्योंकि अभी का समय आपके लिए मेहनत करने का समय हैं इसलिए आप जम कर पसीना बाहें अपनी जिम्मेदारियों के मूल को समझने में आपको परिशानी हो सकती हैं इसके लिए आपको अपने परिवार के किसी अनुबव व्यक्ति से सला लेने की आवशकता पड़ सकती हैं जिहां दोस्तों कई बातों को लेकर आप आज चिंतित हो सकते हैं जिससे सारारिक तथा मानसिक रूप से आज आप ऐस्वस्त का अनुबब कर सकते हैं परिवार के सदस्यों के साथ आज अनबन भी हो सकती हैं सकारत्मक सोच वे आत्म विश्वास कारों में आज आपको सफलता दिलाएगा या दोस्तों आपके लिए आज आवश्चक होगा कि आप किसी भी निर्णे को लेन परिवारिक जीवन में आज चिंताओं के वरद्दी हो सकती हैं लेकिन यदि आप सब को साथ लेकर चलेंगे तो समस्याएं धीरे धीरे काबू में आ जाएंगी दोस्तों बात करते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेने वाली हैं दोस्तों आपके प्रेम जीवन में आज बहार आएगी आपको जरुत हैं तो बस अपने आख कान खुले रखने की जो एविवाईत हैं तो प्रेम विवाके आज उनके लिए योग बनेंगे प्रियतम से आज आप अपने दिल की बात साजह कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंद आज अच्छे हो सकते हैं मन के अनकूल प्रेमी प्रेमी का मिलने की भी आज संभावना पाई जाती है यदि आप किसी से प्यार करते हैं तो उससे अपने मन की बात भी आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो प्रेम संबंदों को लेकर आप दोनों में काफी उत्सा देखने को आज मिल सकता है एक दूसरे के प्रती सानभूती आज हो सकती हैं तथा कामकाज को लेकर भी अपनी बातों को आज आप शेयर कर सकते हैं दोस्तो आप अपने प्रेम जीवन में आज आगे बढ़ेंगे और आपके प्रेम जीवन में शानती, शदबाव, रोमांस आदी का आज समावेस होगा दोस्तो आज का दिन प्रेम जीवन के लिए बहुती उत्तम दिन रहने वाला है दोस्तो बात करते हैं जब का वैवेसाई केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तो कारे छेतर में आज वातावरन आपके अनुकूल रहेगा और शेय करिमियों का आज आपको भरपूर शेयोग प्राप्त होगा जिससे सभी कारे बहुती आसानी से पूरे होंगे दोस्तो आपको अपने करियर और विजिनिस में आज अच्छी सफलता प्राप्त होगी आप अपनी सफलता के आज जंडे गाड़ देंगे या दोस्तो आर्थिक रूप से भी आज उन्नती के अच्छे अफसर आपके सामने आएंगे और उसके फलसरूप आज आप अच्छा दहनलाब प्राप्त करने में भी सफल हो सकेंगे जहां दोस्तो भार की कंपनियों से भी आज आपको अच्छा लाब प्राप्त होने की संभावना हैं साती सात विध्यारतियों के लिए भी आज का दिन मिला जुला रहने वाला हैं कोट कचैरी से जुड़े लोग भी आज का स्वास्थ कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज आपकी स्वास्थ में कुछ हद तक सुधार आएगा यदि आप किसी बीमारी से ग्रस्त हैं तो इस दौरान आपको उस बीमारी से छुटकारा मिल सकता है आपकी उस बीमारी में सुधार आ सकता है जिससे आपकी परिशानिया कुछ हद तक कम हो सकती हैं दोस्तो साथी साथ अपने स्वास्थ को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वास्थ रहें दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेशोपाई क्या है दोस्तो आज आप इसनान आदी से निर्वत्र होने के बाद एक सवा मीटर लाल कपड़ा लें ज्यां दोस्तो उस सवा मीटर लाल कपड़े में आप अपने श्रद्धा के अनुशार अपने शामर्त के अनुशार गुड और चावल भरकर आप किसी जवतमंद को भगवान शुरदेव के समर्ण करते हुए दान करें ज़्यां दोस्तो ऐसा करने मातर से हی भगवान शुरदेव आपके समस्थ कष्टों को दूर करेंगे जो भी आपके जीवन में परिसानिया चल रही हैं सभी परिसानियों का अंत करेंगे और आपके जीवन में खुसियां खुसियां होंगी जहां दोस्तों आप इस सुपाय को वश्य करें आपको वश्य ही लाब प्राप्त होगा दोस्तों भगवान शुरदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट स्बोक्स में जैशुरेदेव अबस्च रिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद